चलिए, हमारा चैप्टर कौन सा चल रहा था? इनकम फ्रॉम house property. और इनकम फ्रॉम house property में देखा जाए हमने अब तक क्या क्या कर लिया। हमने सबसे पहले देखा sir section number 23, that is हम निकालना सीख गए एनएवी। एनएवी निकालने के लिए सबसे पहले म्युनिसिपल वैल्यू कंपेयर करते हैं फेयर रेंट, फिर कंपेयर करते हैं स्टैंडर्ड रेंट, फिर आ जाता है हमारा एक्सपेक्टेड रेंट। इन दोनों में से जो हायर होता है, फिर इन दोनों में से जो लोअर होता है वही बन जाता है हमारा एक्सपेक्टेड रेंट। फिर कंपेयर करते हैं एक्चुअल रेंट, इन दोनों में से जो हायर होगा उसको क्या बोल देते हैं हम, जीएवी, और फिर इसमें से माइनस करते हैं म्युनिसिपल टैक्स। इसके बाद जो हमारा आता है दैट इज एनएवी, फिर माइनस क्या करते हैं 24 ए स्टैंडर्ड डिडक्शन, फिर माइनस करते हैं 24 बी इंटरेस्ट का डिडक्शन। इंटरेस्ट के डिडक्शन में सर क्या देखा था, इंटरेस्ट के डिडक्शन में दो बातें थी। या तो आपका ऐसा हो सकता है कि आप सेल्फ ऑक्यूपाइड हो और एक हो सकता है आपका लेट आउट हो। सेल्फ ऑक्यूपाइड में लिमिट है। अब देखा जाए लिमिट कैसे चेक करेंगे, अगर आपका न्यू रिज्यूम है, अगर आपका न्यू रिज्यूम है तो यहां पे नॉट अलाउड, डिडक्शन अलाउड ही नहीं है। अगर ओल्ड वाला रिज्यूम है तो यहां पे डिडक्शन अलाउड होगा, और अलाउड होगा कितने, मैक्सिमम लिमिट सब्जेक्ट टू 2 लाख रुपए और 30,000 रुपीज रिपेयर के लिए। अगर लेट आउट है तो ऐसा कोई भी लिमिट सेट नहीं है। इसके बाद लास्ट क्लास में हमने देखा था पीसीपी। पीसीपी क्या होता है हमारा, pre construction period. Pre construction period मतलब जिस साल का हमें लोन का इंटरेस्ट ऑन लोन का बेनिफिट नहीं मिला है उसको बोलते हैं प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड, जिसको हम कितने साल में बेनिफिट ले सकते हैं, आने वाले 5 सालों में डिवाइड करके उसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो यहां तक हमने लास्ट क्लास के अंदर कर लिया था और भी बहुत सारे पॉइंट्स किए थे। हम अब आगे बात करेंगे वैकेंसी, जो कि मेन मुद्दा था हमारा। वैकेंसी कई बार क्वेश्चंस में आया भी होगा। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं सर क्या वैकेंसी, या फिर हम बोलते हैं हमारा कॉन्सेप्ट है Loss of rent, loss of rent लिख लेते हैं। सर लॉस ऑफ रेंट सबसे पहले समझेंगे होता क्या, ठीक है। लॉस ऑफ रेंट का मतलब है आपका घर था और घर आपने रेंट पे दिया। अब रेंट पे देने के बाद हो सकता है किराएदार एकदम से चला गया बिना बताए, बिना इंटीमेशन, तो कुछ दिनों के लिए आपका घर क्या रह गया, खाली रह गया, तो ये भी लॉस है आपका रेंट का। दूसरा, किराएदार रह रहा था और बिना किराए दिए भाग गया, उसको भी क्या बोलेंगे हम, लॉस। तो एक तो वैकेंसी की वजह से हो सकता है, एक नो वैकेंसी की वजह से हो सकता है लॉस। सर अभी एकदम क्लियर हो जाएगा, आप बस देखते जाइएगा। एक हो सकता है हमारा due to no vacancy, due to no vacancy, और एक हो सकता है हमारा due to vacancy, vacancy. Sir no vacancy में भी लॉस होता है? हाँ, नो वैकेंसी जब होगा तो यहाँ पे आपका लॉस हो सकता है when unrealised rent, when unrealised rent. Sir unrealised rent क्या हो सकता है? मान लीजिए मेरा सेल्फ ऑक्यूपाइड सात महीने था और मेरा लेट आउट मेरा पाँच महीने था, तो क्या मेरा वैकेंसी है यहाँ पे? खाली रहा मेरा घर, मेरा सेल्फ ऑक्यूपाइड यानी मैं खुद रह रहा हूँ। खाली रहने का क्या मतलब है कि एकदम घर में ताला बंद है, कोई रह ही नहीं रहा। तो कितने महीने मैं रह गया? सात महीने। किराएदार कितने महीने रह गया? पाँच महीने। यहाँ पे किराएदार ने दो महीने का किराया ही नहीं दिया हमें, तो ये हो जाएगा लॉस ऑफ रेंट। तो मैंने क्या कहा है, ड्यू टू नो वैकेंसी, मतलब घर खाली नहीं रहा तब भी आपका किराए का क्या हुआ यहाँ पे, लॉस हो गया, नुकसान हो गया। किराए का क्या हुआ, नुकसान हो गया। तो सर ऐसे केस में क्या करा जाए, नहीं करा जाए? चलिए मैं मान लेता हूं, यहाँ पे एक एग्जांपल देखिए, बिल्कुल समझ में आ जाएगा। मान लो म्युनिसिपल वैल्यू फेयर रेंट मान लो दो लाख और तीन लाख, और स्टैंडर्ड रेंट मान लो वन पॉइंट फाइव लाख।
1.5 लाख। आप मुझे बताना, यहाँ पे मैं रफली कैलकुलेट कर रहा हूँ, यहाँ पे क्या आप एक्सपेक्टेड रेंट निकाल सकते हैं? एक्सपेक्टेड रेंट क्या आ जाएगा? 1.5 लाख। मान लेते हैं हमारा जो रेंट था, रेंट अब ये on the basis of time मैंने पहले भी करवाया कि टाइम के बेसिस पे खाली मतलब के है, partly self occupied partly let out on the basis of time. तो उस केस के अंदर हम सब कुछ पूरे पूरे महीने का कैलकुलेट करेंगे। रेंट जो था मान लिया जाए कि वो था दस हजार रुपये पर मंथ, तो मेरा यहाँ पे एक्चुअल रेंट आएगा क्या, दस हजार इंटू में कितने महीने, पाँच, यानी पचास हजार रुपये, यही रेंट आएगा आपका यहाँ पे। अब देखा जाए यहाँ पे तो क्या होगा हमारा GAV, GAV that is 150। लेकिन मैंने सवाल में बोला कि टेनेंट जो था, जो टेनेंट था नो अनरियलाइज रेंट बोल देता हूं, बोलता है rent not receive for one month, एक महीने का हमें रेंट नहीं मिला। अब सर जब एक महीने का रेंट नहीं मिला तो ऐसे सिचुएशन में गवर्नमेंट क्या कहती है कि आप जीएवी में से या फिर जो हमारा एक्चुअल रेंट है वहां से एक महीने का हम रेंट जो हमारा बन रहा है दस हजार रुपये पर मंथ का, टेन के है ये, दस हजार पर मंथ का आप क्या करोगे, माइनस कर लोगे। लेकिन मुद्दा है कि सर हमें जो ये रेंट जो नहीं मिला वन मंथ का, उसको हम पता है क्या बोलेंगे income tax की भाषा में, अन अनरियलाइज रेंट। उसको क्या बोलेंगे हम, अनरियलाइज रेंट। तो गवर्नमेंट कहती है कि अगर आपके साथ ऐसी दुर्घटना हुई है कि कोई किराएदार रह रहा था और उसने आपको किराया दिया नहीं, तो आप उसको माइनस कर लीजिए, हम आपसे उस पर टैक्स लेंगे नहीं क्योंकि आपको मिला ही नहीं। जब गवर्नमेंट ने ये बोला तो सभी पर्सन क्या कहने लगे कि हमें तो किराया मिला ही नहीं। हर कोई यही कहेगा कि हमें किराया मिला ही नहीं, मेरा किराया मिला ही नहीं, तो गवर्नमेंट को कितना नुकसान हो जाएगा सोचो। तो गवर्नमेंट ने बोला कि आपको किराया नहीं मिला है ये हम तभी मानेंगे जब ये रूल जो हम बना रहे हैं ये रूल को सेटिस्फाई करिए।
क्या क्या रूल बनाए? चार रूल बनाए। पहला रूल, आप एकदम शरीफ हो, आपके मन में बेईमानी की कोई भी मंशा नहीं है, टैक्स चोरी आपके मन में है ही नहीं, तो भाई हर टैक्स पेयर बोलेगा हम तो एकदम शरीफ हैं, हम टैक्स चोरी करना ही नहीं चाहते। पहला रूल। दूसरा रूल बोला कि आपका मकान में किराया नहीं मिला तो वो किराएदार भी आपके मकान में नहीं रहना चाहिए। अगर वो किराएदार रह रहा है और आप जब भी किराया मांगने जाते हो, मान लो वो आपको बंदूक दिखा देता है, किराया मांगने गए, हाँ भाई किस लिए आए हो, किराया, कौन सा किराया, आप चले गए, है तो किराएदार आपके मकान में, तो सरकार कहेगी हम ऐसे नहीं मांगेंगे, भाई मकान में है ना, छोड़ के तो नहीं गया ना, जब आज नहीं तो कल आपको दे देगा, जब देगा तुम जेब में रख लेना, अभी हमें टैक्स तो दे दो। सरकार का मानना यह है। पहला क्या आप एकदम ईमानदार, दूसरा किराएदार मकान में नहीं होना चाहिए, तीसरा वो किराएदार आपके किसी भी दूसरे मकान में भी नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक मकान का किराया नहीं दे रहा, भाग गया लेके और दूसरे मकान का दे रहा है, ऐसा तो नहीं हो सकता। चौथा रूल बोला गया कि आपने उसकी मार पिटाई बहुत कोशिश कर ली, थाने में कंप्लेन करवा दिया, सब कुछ करवा दिया है आपने, तब भी आपके किराए नहीं दे रहा। अगर ये चारों कंडीशन पूरी करोगे तब मानेंगे आपका किराया नहीं मिला है। और ये किराया, ये जो चार कंडीशन है ये कभी पूरी हो ही नहीं सकती लाइफ में। अब कोई एक दो महीने का किराया लेके चले जाएगा तो उसको आप थोड़ी ना पीटने लग जाओगे, थोड़ी ना पुलिस में कंप्लेन करोगे, थोड़ी ना केस कोर्ट में जाओगे, इतना तो आपका खर्चा ही हो जाना है। तो जो चार रूल है, गवर्नमेंट कहता है कि आपका हम रेंट को माइनस करने देंगे। अगर कोई वैकेंसी की वजह से है, आ, रेंट अगर आपको नहीं मिला अनरियलाइज रेंट, तो आपके हम जो यहाँ पे निकलता है माइनस करने देंगे अनरियलाइज रेंट के नाम से। लेकिन पहले चार रूल को आपको क्या करना पड़ेगा, क्लियर करना पड़ेगा। अब चार रूल कौन कौन से थे? चार रूल हमारे ये थे जो कि लॉ में लिखा है, और ये रूल नंबर फोर है income tax का रूल नंबर फोर कहता है the amount rent which is owner can not realise shall be equal amount rent payable but not paid by tenant, लेकिन टेनेंट ने पेड नहीं किया of the assessee and provide the loss, और आपका लॉस हो गया, इरिकवरेबल है, उसे रिकवर नहीं कर सकते। वेयर, जब द टेनेंसी इन बोनाफाइड, मतलब आपका कोई भी ऐसा, बोनाफाइड का मतलब होता है शरीफ, आपका कोई भी ऐसा मनसा नहीं रहा है फ्रॉड करने का, तो आपने जो किराएदार को किराए पे दिया था एकदम अपने मन से दिया था कि किराया मिलेगा, किसी दबाव में नहीं दिया था। ऐसा नहीं कि आपको पता था कि आपको किराया नहीं मिलेगा और फिर भी किराएदार को आपने रख लिया था।
अगला, the defaulting tenant has vacated, जो डिफॉल्टिंग टेनेंट जो पैसे नहीं दे रहा उसे क्या करना होगा, वेकेटेड मतलब खाली करना होगा। और step have to taken compel him to vacate the property, और आपने वो जरूरी स्टेप्स ले लिए थे, मार पिटाई कर दी थी कि भाई निकल मेरे मकान से, तो ये भी होना जरूरी है। इसके बाद the defaulting tenant not occupy any other property of the assessee. मेरे चार घर हैं, दो घर उसने किराए पे लिए थे, एक में बोलूँगा मैं अनरियलाइज रेंट और दूसरे से किराया आ रहा है, ऐसा नहीं, सारे घर खाली करा दो उससे। और the assessee has taken all reasonable step legal proceedings, legal मतलब कि केस वगैरह कर दो, एफआईआर वगैरह इस पे कर दो। The recovery unpaid the satisfy the assessing officer legal proceeding would be unless. तो आज अगर रियलिटी में सच्चाई बताऊँ ना, तो किसी का अगर रेंट नहीं मिल रहा होगा ना तो कभी केस ही नहीं करेगा, वो खुद ही फंस जाएगा, क्योंकि रेंट इतना मिल रहा है नहीं मिल रहा है, यार income tax वाले दस सवाल पूछेंगे, पुलिस थाने में केस जाएगा, जज भी पूछेगा तेरा कितना इनकम है नहीं है, तो जो मैं इनकम कम दिखा रहा हूँ उसमें मैं खुद फंस जाऊँगा। और कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आपको पाँच साल का किराया नहीं मिला, हद मार के दो तीन महीने का हो सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने का हो सकता है, इससे ज़्यादा तो नहीं होगा। किसी को ऐसा थोड़ी है पाँच साल तक किराया नहीं दिया फिर भी आप रहने दो, यहाँ तो डेढ़ महीने हो जाता है, दस दिन फालतू हो जाता है, तो मकान मालिक बोल देते हैं खाली कर दे भाई तेरे बस का नहीं है। तो अगर दो महीने का किराया है और दो महीने के किराए के लिए आप मुकदमा कोर्ट कचहरी जाओगे तो आपको कहाँ इतने तो वकील को देना पड़ जाएगा फीस, तो रियलिटी है। लेकिन जब हम क्वेश्चन करेंगे ना तो हम मानेंगे कि ये रूल नंबर फोर सेटिस्फाइड कर रखा है, यानी अनरियलाइज रेंट हमारा राइट है, हम माइनस करेंगे। जब क्या करेंगे हम क्वेश्चन, तो अनरियलाइज रेंट अगर क्वेश्चन में कहता है कि रूल नंबर फोर सेटिस्फाई नहीं किया है तो कोई अनरियलाइज रेंट नाम की चीज नहीं है, अगर दे भी रखा है तब भी नहीं होगा। तो हमने यहाँ पे क्या देखा सर, यहाँ पे देखा हमने कि ड्यू टू नो वैकेंसी, खाली नहीं था तब भी हमारा रेंट का लॉस हुआ है। अब दूसरा क्या है सर, आपका ड्यू टू वैकेंसी की वजह से लॉस हुआ है। इसको ऐसे समझो, देखो मेरा एक घर है, इस घर में <clears throat> दो महीने तो मैंने सेल्फ ऑक्यूपाइड कर लिया, छह महीने, तीन महीने मेरा वेकेंट रहा दो महीने सेल्फ ऑक्यूपाइड, तीन महीने वेकेंट, तीन और दो पांच, और सात महीने मैंने लेट आउट कर रखा है। इस सात महीने में से भी मान लो तीन महीने हमारा रेंट ही नहीं मिला, अनरियलाइज मतलब not receive rent, rent receive नहीं किया, बाकी के चार महीने का मेरा रेंट मिल गया। तो यहां पे अगर मैं वैकेंसी की बात करूं तो ये वैकेंसी नहीं है जब जिस टाइम का रेंट नहीं मिला। वैकेंसी का मतलब है आपके घर में ताला बंद है, और अनरियलाइज का मतलब है किराएदार रह रहा है। तो अब यहां पे वैकेंसी बोलूं तो सेल्फ ऑक्यूपाइड, अगर आप खुद रह रहे हो, क्या आपका घर खाली है? नहीं है, आप खुद रह रहे हो। अब यहां पे जब बोला गया तीन महीने का वैकेंसी है तो हाँ अब आपका वैकेंसी है घर, अब आपका घर क्या है, खाली है। अब यहां पे देखा जाए तो तीन महीने ये अनरियलाइज रेंट है, क्या इसे हम माइनस कर सकते हैं? अगर रूल नंबर फोर सेटिस्फाई कर दिया तो ये तीन महीने यानी हमें सिर्फ और सिर्फ चार महीने के रेंट पे ही टैक्स देना होगा। अगर रूल नंबर फोर हमने सेटिस्फाई नहीं किया है तो हमें किस पे टैक्स देना पड़ेगा, सात महीने पे। अब जब क्वेश्चन में बोला ना हो कुछ भी तो हमें क्या मानना है, हमारा रूल नंबर फोर क्या हो चुका है, सेटिस्फाइड हो चुका है। हम ये अजम्पशन लेके चलेंगे। समझ रहे हो बात आप? यहां के रूल तो हमने पढ़ लिए, ये वाला रूल नहीं पढ़ा था, यहां पे थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है, बच्चे थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं। यहां पे क्या था हमारा, fair rent, sorry municipal value और फेयर रेंट, इन दोनों में से क्या लेते हो, हायर, जिसको क्या बनाते थे हम, फेयर रेंट नंबर वन, उसको कंपेयर किससे करते थे, स्टैंडर्ड रेंट। स्टैंडर्ड रेंट को कंपेयर क्या करेंगे, लोअर, तो वो क्या बनेगा हमारा, एक्सपेक्टेड रेंट। वो क्या बनेगा हमारा, एक्सपेक्टेड रेंट। अब भाई जब एक्सपेक्टेड रेंट बन गया, अब प्रॉब्लम यहां से क्रिएट हुआ। वैकेंसी के केस में क्या होगा, हमारे घर का कम समय के लिए मुझे किराया मिला होगा, मतलब कि चार आठ महीने लेट आउट और चार महीने सेल्फ ऑक्यूपाइड, मतलब कि वेकेंट रह गया हमारा। तो बोला गया यहां पे आपको ध्यान देना होगा, यहां से कहानी जाएगी बदल। अब यहां तीन सिचुएशन हो सकते हैं आपके सामने, और एक्सपेक्टेड रेंट का मतलब क्या होता है, सरकारी किराया।
सरकारी किराया मतलब जो गवर्नमेंट ने तय किया है, क्योंकि इसी को एक्चुअल रेंट रिसीव से कंपेयर करते हैं। एक्चुअल रेंट जितना मिला है वो तो अभी तक आया नहीं, अभी तो गवर्नमेंट ही बोलता जा रहा है। तो गवर्नमेंट क्या कहती है कि <clears throat> अगर एक्चुअल रेंट तुम्हारा ग्रेटर हुआ एक्सपेक्टेड रेंट से, तो यहाँ पे माइनस कर सकते हो आप वैकेंसी। मतलब सरकार कह रही है कि मेरा किराया एक लाख बनता है, मैंने कहा जी मैंने किराया दस हजार रुपए महीने है, तो पूरे साल से गुना करो तो कितने बने, एक लाख। सरकार कह रही है मेरे कानून के हिसाब से कितना किराया है, और मैं कह रहा हूँ मेरे कानून के हिसाब से कितना किराया है, एक लाख बीस हजार। यानी सरकार से मैं जब ज्यादा बताऊँगा मेरे कानून के हिसाब से पूरे साल का कंपेयर करके, तब सरकार बोलती है वैकेंसी माइनस कर लो। वैकेंसी क्या करो, माइनस कर लो। लेकिन अगर आपका एक्सपेक्टेड रेंट ग्रेटर देन हो एक्चुअल रेंट से, जैसे सरकार कहती है मेरा एक लाख किराया बनना चाहिए, मैं बोलता हूँ जी पाँच हजार महीने का किराया है, तो सरकार के हिसाब से कितना किराया है, एक लाख, और मेरे हिसाब से मैंने एक्चुअल रेंट कितना बताया, एक्चुअल रेंट कितना बताया, साठ हजार, तो उनसे तो कमी है, तो सरकार बोलता है तो तुम क्या करोगे वैकेंसी माइनस करके, तुम तो शुरू से ही गलत हो, तुम्हारा मकान पूरे टाइम पे खाली भी रहा तब भी तो मैं एक लाख पे किराया टैक्स लूँगा ही लूँगा। इस सिचुएशन में किस पे टैक्स होगा बताओ, एक लाख पे टैक्स लेगा। तो आपका जब वैकेंसी बोल रहे हो चार महीने का, तब भी मैं एक लाख पे लूँगा। वैकेंसी बोल रहे हो सर आठ महीने का, तब भी मैं एक लाख, क्योंकि मैं अपने नियम को तो नहीं तोड़ सकता। लेकिन जब सरकार के नियम से आप ज्यादा बताओगे तब आपको वैकेंसी माइनस करने दिया जाएगा। यहाँ पे सिचुएशन जो क्रिएट होगा, यहाँ पे दोनों सर्कमस्टांसेस बन सकती है, लोअर भी हो सकता है और हायर भी हो सकता है, लोअर भी हो सकता है और हायर भी हो सकता है। तीनों के मैं एक एक एग्जांपल अपने बना लेता हूँ, एकदम क्लियर हो जाएगा कब लोअर होगा कब हायर होगा। सबसे पहले हम देख लेते हैं सर, हमने तो अभी तक ये देखा है कि एक्सपेक्टेड रेंट और एक्चुअल रेंट में से जो हायर होगा उसे जीएवी मान लेंगे, यही देखा है। चलिए एक एग्जांपल देखते हैं। मान लेते हैं हमारा म्युनिसिपल वैल्यू <clears throat> दो लाख, फेयर रेंट तीन लाख, स्टैंडर्ड रेंट एक लाख, स्टैंडर्ड रेंट एक लाख, एक्चुअल रेंट दस हजार, वैकेंसी Vacancy four month, vacancy कितनी है? फोर मंथ। चलिए इस सवाल को करते हैं एक बार। तो यहाँ पे जब हम करेंगे तो कैसे करेंगे? सबसे पहले आप यहाँ पे क्या निकालेंगे? एक्सपेक्टेड रेंट निकाल लेंगे। यहाँ पे क्या निकालेंगे? एक्सपेक्टेड रेंट। पहले मैं पूरा समझा दूं, कमेंट आ रहे हैं अभी बच्चों के, कमेंट को ध्यान नहीं दे रहा मैं। पहले मैं पूरा समझा दूं इसको, फिर मैं आप सभी से वॉइस पे बात करने वाला हूं। चलिए अब हम क्या देखेंगे इन दोनों में से, फिर इन दोनों में से। तो अगर मैं ध्यान से, अगर मैं सही हूं तो बताओ, एक्सपेक्टेड रेंट मेरे हिसाब से निकल के आ रहा है एक लाख। क्या मैं सही हूं? एक्सपेक्टेड रेंट कितना निकल के आ रहा है? एक लाख रुपए। अब मैं बोलूंगा आजा भाई triple A triple R, actual rent receive और रिसीवेबल। अब मैं चेक करूंगा भाई तेरा रेंट कितना है, तो उसने बताया दस हजार इंटू में बारह, यानी कितना बनता है एक लाख बीस हजार। तो मैं सरकार से तो ज्यादा ही बता रहा हूं, तो सरकार बोलता है वैकेंसी माइनस कर लो। मैंने बोला ठीक है माइनस कर लेते हैं, लेस वैकेंसी। वैकेंसी कितने हैं? दस हजार इंटू में चार, यानी कितने माइनस करूं? चालीस हजार। कितने बचे? अस्सी हजार। अब जो मेरा जीएवी आएगा दैट इज मेरा आएगा अस्सी हजार। या तो इसको ऐसे कर लो, या फिर इसका दूसरा तरीका बता देता हूं, समझ में आ जाएगा। काफी बच्चों को ये बात हजम ही नहीं होती, इसमें तो हायर आना चाहिए सर, लोअर क्यों ले लिया आपने? भाई अगर पूरे साल किराए पे होता तो मैं एक्चुअली रेंट ही लेता ना, पूरे साल किराए पे होता तो मैं एक्सपेक्टेड रेंट थोड़ी ना लेता, मैं क्या लेता? और अब भी क्या ले रहा हूं, इसको ऐसे समझ लो, यहां ये एक लाख, आप मान लो एक्सपेक्टेड रेंट एक बीस और जीएवी क्या हो गया हमारा एक बीस, और यहां से लेस कर दो वैकेंसी कितना चालीस, और आपका अब जीएवी फाइनल आया अस्सी। कुछ बुक्स में ऐसे भी कर देते हैं वो। तो कई बार बोलते हैं सर हम बड़ा कंफ्यूज रहते हैं, कभी आप एक्चुअल रेंट में से माइनस करते हो वैकेंसी, कभी जीएवी में से माइनस कर देते हो। तो जिन बच्चों को बुक में अलग अलग तरीके से, और राइट वे वैसे ये है। तो अब देखो दोनों में से क्या लगा, लोअर लग गया ना। यही तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, कई बार लोअर भी लग सकता है और कई बार दूसरा एग्जाम्पल देखो, मेरा सेम क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं बदल रहा मैं यहाँ पे। ये बहुत कॉमन डाउट रहता है बच्चों का और बहुत कॉमन, बहुत परेशान रहते हैं। एक महीने की वैकेंसी कर देते हैं। तो अब बताओ यहाँ पे हमारा एक्सपेक्टेड रेंट क्या आएगा, एक्सपेक्टेड रेंट क्या आएगा? एक लाख आएगा। इसके बाद actual rent receive and receivable कितना होगा? दस हजार इंटू में बारह, यानी तो भैया हम तुम्हारे कानून से तो ऊपर ही हैं, तो वैकेंसी माइनस करें या ना करें? कर देते हैं। लेस वैकेंसी कितने महीने? दस हजार। कितने बचे? अब क्या लूं मैं दोनों में से? तो ये हमें सिचुएशन समझना पड़ेगा कि है क्या एक्चुअल। हमने तो ये सीखा है कि एक्सपेक्टेड रेंट और एक्चुअल रेंट में से whichever is higher always GAB, लेकिन जब वैकेंसी का केस हो जाता है तब always whichever is higher वाला कॉन्सेप्ट। और ये भी ध्यान रखना है वैकेंसी कब माइनस होगा और कब नहीं होगा। चलिए ये दोनों एग्जाम्पल मैंने आपको समझाने की कोशिश करी, मेरे हिसाब से ये समझ में आ गया होगा आपको। अब ये देख लेते हैं लोअर वाला एक, ठीक है, लोअर वाला यहीं पे कर लेता हूं। मान लो फेयर रेंट म्युनिसिपल वैल्यू एक लाख, दो लाख, स्टैंडर्ड रेंट तीन लाख, एक्चुअल रेंट मान लेते हैं सात हजार रुपये पर मंथ और वैकेंसी मान लेते हैं टू मंथ, ठीक है। चलो हमारा यहाँ पे क्या आया, इन दोनों में से हायर, फिर इसमें से लोअर, तो एक्सपेक्टेड रेंट कौन बताएगा? दो लाख आएगा एक्सपेक्टेड रेंट, दो लाख। और एक्चुअल रेंट क्या है हमारा, सात हजार इंटू में ट्वेल्व एटी फोर। अब सरकार के रूल से तो आपका जो है कम ही रेंट हो रहा है। अब आप बोलो वैकेंसी है, मैंने बोला भाई तेरा अगर वैकेंसी नहीं होता तब भी मैं तेरे से किस पे टैक्स लेता, दो लाख पे, विच एवर इज हायर पे चला जाता ना, किस पे टैक्स लेता मैं। अब कोई बोले मेरा किराया चार हजार है, सरकार के रूल के हिसाब से सब कुछ करने के बाद अगर एक लाख रुपए आ रहा है तो आप एक लाख पे सरकार टैक्स लेगी या चार हजार पे? एक लाख पे लेगी। नहीं तो सभी बोलेंगे मेरा चार है मेरा दो है, तो कोई टैक्स ही देना नहीं चाहेगा।
अब यहाँ पे आगे देखा जाए तो सरकार ने कहा कि भाई अगर चल मान ले मैं तेरे को वैकेंसी माइनस करने दे भी दूँ, अगर वैकेंसी माइनस कर भी दे दो महीने का चौदह हजार तो फर्क क्या पड़ता है, मैं तो हायर ही लूँगा। तो इस केस में वैकेंसी अलाउड नहीं किया सरकार ने, और यहाँ जीएवी दैट इज हमारा आ गया कितना आ गया, दो लाख। ये ये वाला केस है। अगर अगर आपका एक्सपेक्टेड रेंट ज्यादा हो गया तो आपको वैकेंसी नॉट अलाउड, अगर आपका ये वाला केस हो गया तो वैकेंसी अलाउड। यहाँ मैं वैकेंसी की बात कर रहा हूँ, मतलब मकान में क्या है, ताला बंद। अगर मान लो आप खुद रह रहे हो मकान के अंदर, आपने क्या करा, फर्स्ट फ्लोर खाली हो गया, ठीक है सर फर्स्ट फ्लोर खाली हो गया, चल एक काम करते हैं जब तक किराएदार नहीं होते हम पढ़ लेंगे, और फिर बोलो सरकार को कि हमारा तो ये छह महीने खाली था मकान और छह महीने तो किराए पे लगा, वो तो बच्चा पढ़ रहा था जाके थोड़े दिनों तक, तो बोलेगा वैकेंसी नहीं हुआ ना, आप खुद रहते, तो वो क्या माना जाएगा, सेल्फ ऑक्यूपाइड, आपसे पूरे बारह महीने का टैक्स वसूल लिया जाएगा। समझ रहे हो बात आप? यानी वैकेंसी का मतलब ताला बंद। यहाँ तक सभी स्टूडेंट को क्लियर है? वैकेंसी वाला केस, अनरियलाइज रेंट भी माइनस करने दिया जाएगा, लेकिन कब, जब आप रूल नंबर फोर को सेटिस्फाई करोगे। और क्वेश्चन जब भी पूछा जाए तो आप मान लेना भैया सेटिस्फाई कर दिया, माइनस करने दो हमें, जो भी पूरे साल का रेंट होगा उसमें से क्या कर देंगे, माइनस। बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है बच्चों को इसमें।